तो ये रिश्ता क्या कहलाता है कि आज के एपिसोड में डॉक्टर अभिनव और अक्षरा से तब तक यात्रा नहीं करने के लिए कहते हैं जब तक अभी ठीक नहीं हो जाता है। अक्षरा डॉक्टर से पूछती हैं कि क्या वे दवाएँ लेकर यात्रा कर सकते हैं। अभिनव वापस रहने का फैसला करता है। अभीर अभिमन्यु से कहता है कि वह उसकी और आरोही की सगाई में शामिल होगा। वह भी होली खेलने के लिए उत्साहित हो जाता है। सुरेखा गोयनका से बातचीत करती हैं। वह अक्षरा, अभिनव और अभीर से मिलना मिस करती है। सुरेखा अभिनव को डांटती है और कहती है कि अक्षरा की शादी साधारण हो सकती है। वह कहती है कि अक्षरा ने उन्हें बताया होगा कि उन्होंने उसके लिए भव्य शादी का आयोजन किया होगा। मंजरी पूजा की तैयारी करती है। अभिमन्यु भ्रमित हो जाता है। आरोही रूही से यह सोचने के लिए कहता है कि यह कैसे संभव है कि उसकी पोशाक यह कैसे संभव है कि उसकी पोशाक अभिमन्यु से मेल खा सकती है। रूही कहती है कि अभीर ने अभिमन्यु के साथ कपड़े का मिलान किया, इसीलिए वह वही चाहती है। अभिमन्यु को अभीर की याद आती है। मंजरी अभिमन्यु और आरोही के कमरे की मरम्मत के लिए अंदरूनी कुछ लोगों से चर्चा करती हैं। आरोही मंजरी से पूछती है कि जल्दी क्या है। मंजरी का कहना है कि जल्दी ज़रूरी है क्योंकि उन्हें पहले ही देर हो चुकी है। वह आरोही से डिज़ाइन चुनने के लिए कहती है। अभिमन्यु स्तब्ध होकर बैठ गया। वह अपने कमरे में जाता है और अक्षरा को याद करता है। वह आगे बढ़ने का फैसला करता है। आरोही अभिमन्यु को समझाती हैं कि जल्दी करने की कोई आवश्यकता ही नहीं है क्योंकि वो उन्हें बहुत आगे जाना है। अभिमन्यु ने समझने के लिए आरोही को धन्यवाद दिया। निष्ठा अभिमन्यु और आरोही को पूजा के लिए तैयार होने के लिए कहती है। अभिमन्यु अलंकार करने के लिए तैयार हो जाते हैं। स्वर्णा और मनीष ट्रैफ़िक में फंस जाते हैं। वे सुहासिनी को सूचित करते हैं कि वे कलश लेकर बिरला के घर घर समय पर नहीं पहुँच पाएँगे। सुरेखा अक्षरा और अभिनव को भेजने का सुझाव देती है। मनीष को यह विचार पसंद नहीं आया। अक्षरा और अभिनव ने मनीष के साथ सुहासिनी की बातचीत सुन ली। वह कहती है कि कुछ भी तय नहीं है। अभिमन्यु पूजा के लिए तैयार हो जाता है। पंडित जी अभिमन्यु को पूजा में बैठने के लिए कहते हैं। मंजरी पंडित से कहती है कि अभिमन्यु अनुष्ठान करेगा लेकिन पूजा में नहीं बैठेगा। अभिमन्यु को अभीर का भगवान शिव से उसके प्रार्थना करने के लिए अनुरोध याद आता है। अभिमन्यु अभीर के लिए प्रार्थना करता है। मंजरी को लगता है कि अभिमन्यु ने रूही की खातिर आगे बढ़ने का फैसला किया और इस तरह पूजा में बैठ गया। अभिमन्यु भगवान से किसी भी कीमत पर अभीर की रक्षा के लिए कहता है। आगे आपको देखने को मिलेगा कि मंजरी अक्षरा पर चिल्लाती है, वह अपशकुन कहती है। धन्यवाद। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। हम आपको ऐसे ही नए अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।